Hello guys, welcome back to my YouTube channel Reena kitchen point channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ restaurant style mushroom की बहुत ही जल्दी बनने वाली सब्जी। जी हाँ, ये जो restaurant style mushroom है ये बनने में वैसे काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन आज की जो रेसिपी है वो स्पेशल है कि इसे हम झटपट से कैसे बना सकते हैं बिल्कुल उसी टेस्ट और स्वाद के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के restaurant style mushroom बनाना।
मशरुम की ये सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें पैन गैस के ऊपर रखना है और उसमें डालना है दो चम्मच ऑयल। ऑयल को हमें इसलिए डालना है कि हम चाहते हैं सब्ज़ी को जल्दी से बना लें, तो उसके लिए हमें मशरूम लेने हैं, अच्छे से वॉश करने हैं, क्लीन करने हैं और उन्हें पतले पतले स्लाइसेस में आप लंबे कट कर लीजिए। इसके बाद जैसे आपको तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो हम उसके बाद मशरूम उसके अंदर डालेंगे और मशरूम को हल्का सा सौटे करेंगे, क्योंकि मशरूम ना बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाते हैं। बस बहुत हल्के हाथ से, क्योंकि मशरूम टूट जाएंगे, तो इन्हें हल्का फुल्का हमें सौटे करना है। और जैसे ही आपको खुशबू आने लगे और आपको लगे कि हाँ हल्के हल्का मशरूम पक चुका है, तो एक से दो मिनट में ये बिल्कुल पक जाता है। आप गैस की फ्लेम बंद कर सकते हैं और मशरूम को बाहर एक प्लेट पे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको प्लेट पे निकाल लेती हूँ मशरूम को। और इसके बाद हम उसी पैन में बिना ऑयल डाले प्याज और लहसुन और थोड़ा सा अदरक को लंबा लंबा रफली कट करेंगे और इन्हें डालेंगे और हल्का सा सौटे करेंगे। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें जो इसकी ग्रेवी बनानी है वो बिल्कुल restaurant style बनानी है और बहुत जल्दी भी बनानी है। तो उसके लिए हमें प्याज लहसुन को हल्का सौटे करना है जब तक उनमें अच्छे से निशान नहीं आ जाते, वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। और उसके बाद उसमें हम टमाटर और हरी मिर्च को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने दो प्याज और दो ही मीडियम साइज़ के टमाटर और हरी मिर्च ली हैं, उन्हें अच्छे से कट कर लिया है और रफली कट करके अब इन्हें मैं थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक, जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं होते, इन्हें पकाऊंगी। जैसे आपको दिख रहा है कि इस तरीके के सॉफ्ट हो चुके हैं टमाटर, प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो यहाँ पर ये जो हमारी ग्रेवी बनने के लिए, यानी ग्रेवी का मिक्सचर तैयार होने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब मैंने यहाँ पे लिया मिक्सी का जार, उसमें थोड़ा सा पानी पहले ही ऑलरेडी डाला हुआ है, क्योंकि जो मिक्सचर है ना मैं गर्म ही डाल रही हूँ, तो उसको टेम्परेचर बैलेंस करने के लिए मैंने इसमें पानी डाला था। और अब इसके अंदर हम ये जो मिक्सचर है, जो हमने प्याज टमाटर भुने हैं, ये डाल के इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इसे हम पीस लेते हैं और इसे एकदम स्मूथ पीसना है, इसमें ऐसा नहीं है कि प्याज टमाटर के पीसेस आएँ तो हम इसे एकदम स्मूथ पीस के तैयार कर लेंगे। और बस उसके बाद शुरू कर देते हैं फिर से हम मशरूम बनाना। तो यहाँ पे हमने क्या करा है, गैस के ऑन कर ली है और जिसमें हमने प्याज टमाटर भुने थे ना, उसी सेम पैन में हमने ऑयल डाल लिया है। ऑयल हमने दो चम्मच डाला है और इसके बाद डाल लेते हैं हम कुछ खड़े मसाले, जैसे काली मिर्च, लौंग और जीरा। ये यहाँ पे हमने ऐड कर दिए हैं तेल में। और जैसे ही हल्के से भुन जाएंगे, इनमें चटकने की तड़कने की आवाज़ें आने लग जाएंगी, तो इसका मतलब ये पक चुके हैं। और उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे वो मिक्सचर जो हमने पीस के तैयार किया है, यानी कि प्याज टमाटर का पेस्ट।
अब इस जो ग्रेवी को हमने तैयार करा है ना, ये जो इससे ये ग्रेवी बिल्कुल आपको रेस्टोरेंट वाला टच देगी, लेकिन इसमें अभी हम दो सीक्रेट ऐसे ऐड करेंगे जिससे कि ओरिजिनल रेस्टोरेंट वाला फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, जो मिक्सचर हमने डाला है इसको थोड़ा सा ही भूनना है, ज़्यादा भूनने की हमें ज़रूरत नहीं है, और क्योंकि ऑलरेडी पहले हम भून के पीसा है। अब इसमें डाल देंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, इसके साथ हम यहाँ पर डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक। यहाँ पे स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर देते हैं और बस इन सभी चीज़ों को हमें मिक्स करना है। यहाँ पे मैं गरम मसाला ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने खड़े मसाले ऐड करे थे। आप चाहें तो थोड़ा सा गरम मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं तो मुझे लास्ट में एंड में गरम मसाला ऐड करना ज़्यादा पसंद है सब्जी में। तो यहाँ पे अब हम इन्हें सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और फिर से एक मिनट इसे मिक्स करके चला लेंगे, जिससे कि मसाले में अच्छे से जो सूखे मसाले डाले हैं वो मिक्स हो जाएं। अब इसके बाद हम यहाँ ऐड कर देते हैं कसूरी मेथी, तो वो भी यहाँ पर ऐड करनी बहुत ज़रूरी है और उसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे कसूरी मेथी को मसाले के साथ। और जब आप इसे एक कसूरी मेथी मिक्स करने के बाद चलाएंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। अब आती है बारी उस इंग्रेडिएंट की जो मैं कह रही थी जिससे आपको रेस्टोरेंट वाला फाइनल टच आने वाला है। तो यहाँ पे मेरे पास है मलाई, मैंने एक चम्मच मलाई ली है, फ्रेश क्रीम जो है, फ्रेश मलाई है बिल्कुल ताज़ी, और वो हम यहाँ पर डाल रहे हैं, इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मलाई जो है ना बहुत अच्छा एक जो टेक्सचर निकाल के देती है रेस्टोरेंट वाला, वो इसी की वजह से होता है। वहाँ पे बस ये है कि रेस्टोरेंट में क्रीम यूज़ कर लेते हैं रेडीमेड, और हम घर पे बनाते हैं तो हम मलाई यूज़ कर लेते हैं। तो बस मलाई को अच्छे से मिक्स कर लीजिए जिससे कि मलाई दिखाई ना दे, वो बिल्कुल मेल्ट हो जाए। और जैसे ही आप मलाई को अच्छे से मिक्स करेंगे ना तो ये थोड़ा सा क्रीमी भी होने लगेगा, मतलब इसमें हल्का सा ऑयल घी जो है मलाई की वजह से वो दिखना शुरू हो जाएगा, बहुत टेस्टी सा लगना शुरू हो जाता है। इसके बाद एक और चीज़ मैंने आपको बोली थी कि यहाँ दो चीज़ ऐड होने वाली है, तो एक तो है मलाई और दूसरा सीक्रेट है इस रेसिपी का, वो है टमाटो केचप। टमाटो केचप जो है खटास और मिठास दोनों को इस सब्जी के अंदर लेके आता है और उसके वजह से ये बहुत टेस्टी फ्लेवर बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे एक चम्मच, एक बड़ी चम्मच मैंने केचप डाला है और केचप को अच्छे से मिक्स करेंगे। मलाई केचप के जो डालने के बाद इसका टेस्ट आता है वो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और खुशबू भी आपको ना बिल्कुल ऐसी आएगी जैसे आप रेस्टोरेंट में फ्लेवर में जो बनते हैं उनकी आती है, बिल्कुल उन्हीं सब्जी की आपको इसमें खुशबू आने वाली है। और इसके बाद हम इसमें पानी ऐड कर देते हैं क्योंकि हम यहाँ पे ये थोड़ी सी ग्रेवी वाला बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हमें ग्रेवी ऐड करनी है और इससे मसाले भी अच्छे से पक जाएंगे और ग्रेवी भी हमारी थोड़ी सी तैयार हो जाएगी। तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग, क्योंकि जितने मशरूम है उसके अकॉर्डिंग जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि थोड़ा कम लग रहा है मुझे पानी, अभी पकनी भी है ग्रेवी, तो इसलिए मैं थोड़ा सा पानी को और ऐड कर देती हूँ और इसे हम दो मिनट तक पका लेंगे अच्छे से, जिससे कि ग्रेवी तैयार हो जाए। तो यहाँ पे इसे खुला मिक्स अच्छे से करने के बाद एक मिनट तक पकाने के बाद अब मैं इसे ढक दूँगी और ढक के तैयार करेंगे जिससे कि हमें वही टेस्ट फ्लेवर मिल सके।
जो कि हम चाहते हैं जो इस सब्ज़ी में। तो ये जो सब्ज़ी का तरीका है बहुत जल्दी बन जाता है इस तरीके से। आप इसे कवर कर दीजिए और कवर करने के बाद जब दो मिनट हो जाएँ उसके बाद चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है अच्छे से पक चुका है, क्योंकि इसे चलाना ज़रूरी है, नहीं तो नीचे लगना शुरू हो जाएगा। तो दो मिनट बाद जो ग्रेवी है वो हमारी बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पे जो हमने मशरूम भून के रखे हुए थे वो यहाँ पर ऐड कर देंगे। मशरूम जो है भूनने की वजह से बहुत अच्छा सा उसमें जो है सॉफ्टनेस आ जाती है और ग्रेवी में उसके जाने के बाद आपको मशरूम जो है बिल्कुल भी कच्चा कच्चा या अलग नहीं लगेगा और ना ही ज़्यादा पकाने की ज़रूरत है। ग्रेवी में आप मशरूम डाल के इसे बंद कर सकते हैं फ्लेम को, क्योंकि मशरूम पका हुआ है, बस इसे छोड़ देना है आपको थोड़ी देर के लिए ग्रेवी के साथ, जिससे कि जो ग्रेवी का मसाला है, जो टेस्ट है, टेक्सचर है, वो इसके अंदर ऐड हो जाए। अब इसके बाद लास्ट हम फाइनल टच देते हैं, वो है हरा धनिया, क्योंकि हरा धनिया के बिना कोई भी सब्जी कंप्लीट नहीं होती। तो आज जो ये मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर की है, ये मशरूम की रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जी है, लेकिन हम उसको लंबा प्रोसेस नहीं करके बहुत शॉर्टकट और आसान तरीके से आपको समझाया है कि हम बहुत इजी तरीके से भी घर में रेस्टोरेंट वाले फ्लेवर के साथ सब्जियां बना सकते हैं। ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, बस छोटे मोटे जो टिप्स हैं जो रेस्टोरेंट में यूज़ किए जाते हैं उन्हीं को हम घर पे भी यूज़ करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ओरिजिनल जैसे होती है ना ऑरेंज ग्रेवी रेस्टोरेंट वाली, उसके साथ तैयार है। इसे कर लेते हैं हम प्लेट आउट। तो यह मैं निकाल लेती हूँ बाहर बाउल में। बहुत ही अच्छा टेस्ट, बहुत ही अच्छी खुशबू और दिखने में भी बहुत ही खूबसूरत। तो आपको अगर ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अपने घर में ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा और फिर फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए कि ये झटपट से आसान रेस्टोरेंट वाली मशरूम की सब्ज़ी आपको कैसी लगी। तो और भी अगर मैं आप चाहते हैं कि मैं रेस्टोरेंट की बहुत ही टेस्टी टेस्टी सब्जीज़ को इजी वे में आपके साथ शेयर करूं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से रेस्टोरेंट स्टाइल अलग अलग रेसिपीज़ शेयर करूँगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आए तो हमेशा की तरह वीडियो के नीचे लाइक बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए अगर सब्सक्राइब करेंगे, साइड में लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसे क्लिक कीजिए और बेल आइकन उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप सभी रेसिपीज़ को एंजॉय कर सकें। तो फिर मिलते हैं एक और नई टेस्टी सी रेसिपी के साथ Reena Kitchen point में। तब तक के लिए बाय बाय।